हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम लोग class 8 science का chapter 1 cropproductionandmanagement को पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो देखो, all living organisms require food to carry out different body functions and work. अब देखो, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात की जाए तो सबको किसकी जरूरत होती है? फूड की, खाने की। अब क्यों जरूरत होती है? क्योंकि फूड से हमें मिलती है एनर्जी। मम्मी बताती है ना कि फूड से एनर्जी मिलती है, तो फूड से हमें मिलती है एनर्जी, और उस एनर्जी को हम यूज करते हैं अलग-अलग बॉडी फंक्शंस में, जैसे रेस्पिरेशन हो गया, ब्रीथिंग हो गया, डाइजेशन हो गया, ठीक है, एक्सेट्रा। और अलग-अलग वर्क में, जैसे खड़े होना, ठीक है, दौड़ना, लिखना, याद करना, इन सब में भी तो भाई एनर्जी लगती है। तभी तो अगर किस दिन खाना नहीं खाते तो एकदम बॉडी डाउन होती है, ठीक है। तो इसलिए सारे living organism, animal, plant, human being, सबको किसकी जरूरत है? फूड की जरूरत है। लेकिन but from where animals get food, लेकिन एनिमल्स को फूड कहाँ से मिलता है? तो देखो, प्रीवियस क्लासेस में बहुत अच्छे से पढ़ के आए हो कि एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग को फूड किन से मिलता है? ग्रीन प्लांट से और अदर एनिमल से, ठीक है, अदर एनिमल के फ्लेश से और ग्रीन प्लांट से हमें फूड मिलता है। उसके अलावा how green plants synthesize their own food, ठीक है, अब हमें तो फूड मिलता है ग्रीन प्लांट से, लेकिन ग्रीन प्लांट अपना फूड कैसे बनाता है भाई? अगर हमें ये पता तो होना चाहिए ना कि वो अपना खाना कैसे बनाता है। जब वो अपना खाना बनाएगा तभी तो हमें देगा, जब उसके पास खुद ही नहीं होगा वो हमें कैसे देगा, ठीक है। तो देखो, ग्रीन प्लांट अपना खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू, जिसको आप प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हो, ठीक है। अब फोटोसिंथेसिस के थ्रू भी बनाते हैं, ठीक है, हम अलग-अलग crops को भी उगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Agricultural practices, ठीक है। यहीं से हमारा बेसिकली जो मेन चैप्टर स्टार्ट होता है, ठीक है। अब देखो, Agricultural practices की बात की जाए तो देखो एग्रीकल्चर आया कैसे। तो देखो, 10,000 BCE तक, मतलब आज से आप बात करो हजारों साल पहले जब आदि मानव थे, तो उस समय लोग कैसे थे? नोमैडिक थे, ठीक है। नोमैडिक मतलब कि जैसे वो लोग खाने की तलाश में इधर उधर टहलते रहते थे और हंटर गैदरर थे, ठीक है। वो लोग क्या करते थे बेसिकली कि किसी भी एनिमल को देखा उन्होंने, उसको मार दिया और उसका कच्चा मीट खा लेते थे, ठीक है। या कोई फल वल उनको कहीं पड़ा हुआ मिल गया तो उसको खा लेते थे उठा के, ठीक है। और जैसे ही फिर जहां पे अगर उनको कुछ नहीं मिल रहा तो फिर वो आगे बढ़ जाते थे, सेटल लाइफ नहीं थी। लेकिन but later they know how to cultivate land and produce grain, thus agriculture was born. लेकिन बाद में उनको, अ, क्या कहते हैं, समझ आया कि हाँ यार, हम लैंड पे ही कल्टीवेट कर सकते हैं, हम लैंड पे ही ग्रेन्स उगा सकते हैं, ठीक है। और यहीं से एग्रीकल्चर बॉर्न हुआ, एग्रीकल्चर का जन्म हुआ। और फिर लोग भी क्या होने लग गए, सेटल होने लग गए, क्योंकि वो एक ही जगह क्या कर सकते थे, खाना उगा सकते थे, फूड को ग्रो कर सकते थे, ग्रेन्स को ग्रो कर सकते थे। अब भाई हमारे चैप्टर का नाम है cropproductionandmanagement। अब हमें यही नहीं पता रहेगा कि crops क्या होती है, तो यार हमने क्या चैप्टर पढ़ा, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्रॉप। क्रॉप होती क्या है। When plants of the same kind are cultivated at one place on a large scale, मतलब सेम टाइप के प्लांट्स को हम जब कल्टीवेट करते हैं, उगाते हैं, ठीक है, लार्ज स्केल में, लार्ज स्केल में मतलब बड़ी जगह पे सेम टाइप के प्लांट्स को, तो हम उसको क्या बोलते हैं, क्रॉप बोलते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल से हम और अच्छे से समझते हैं, जैसे यहाँ पे एग्जांपल है क्रॉप ऑफ वीट, ठीक है, या क्रॉप ऑफ मेज एक्सेट्रा। तो देखो क्रॉप ऑफ वीट से हमें क्या समझ आता है, क्रॉप ऑफ वीट से हमें यह समझ आता है कि हम एक लार्ज स्केल, मतलब बोल सकते हैं या तो एक लार्ज फील्ड या तो छोटी छोटी दो तीन चार पांच फील्ड में हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ वीट को ही उगा रहे हैं सेम टाइप के। ये नहीं कि हमने अगल बगल एक जगह वीट उगा दिया, एक जगह मेज उगा दिया, तो वो क्रॉप नहीं कहलाएगा। लार्ज स्केल में हम सेम काइंड के प्लांट्स को उगा रहे हैं एक प्रकार के, ठीक है। तो अगर हम वीट को उगा रहे हैं लार्ज स्केल पे तो हम बोलेंगे कि ये किसकी क्रॉप है, ये किसकी फसल है, वीट की क्रॉप है। तो I hope कि आपको क्रॉप एकदम अच्छे से समझ आ गया हो। और देखो यार क्रॉप समझ आ गया तो यार वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। यार तुम लोग को बताना पड़ता है, तुम लोग वीडियो तो देखते हो, ठीक है, पार्ट अच्छे से सब समझ आता है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग उस पर मूव ऑन करते हैं, ठीक है। तो देखो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है classification of crops on the basis of season, मतलब सीजन के बेसिस पे क्रॉप्स कितने टाइप की होती है। अब देखो इंडिया हमारी एक बहुत बड़ी कंट्री है, अलग अलग टाइप के इसमें सीजन होते हैं, बहुत सारी अलग अलग टाइप की क्रॉप्स होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे पढ़ेंगे सीजन के बेसिस पे कितने टाइप की क्रॉप्स होती है। तो देखो थ्री टाइप्स की क्रॉप होती है, पहला है खरीफ क्रॉप, दूसरा है रबी क्रॉप और तीसरा है zaid crop. Kharif, kharif crops क्या होती है, सोन इन रेनी सीजन, इनको हम रेनी सीजन में मतलब बेसिकली इनके जो बीज वगैरह होते हैं उनको हम बोते हैं, ठीक है। Harvest in end of monsoon season, जैसे ही मानसून सीजन खत्म होता है हम इनकी हार्वेस्टिंग कर देते हैं। हार्वेस्टिंग मतलब ये फसल बड़ी हो जाती है, जो क्रॉप्स है वो बड़ी हो जाती है, इनको हम काट देते हैं, ठीक है, मतलब फील्ड से अलग करके फिर हम इनसे मतलब वहीं ग्रेन्स वगैरह जो निकलते हैं उनको सेल करते हैं या हम यूज करते हैं। फ्रॉम जून टू सितंबर, अब देखो जून से सितंबर के बीच में ये ग्रो होती है, जून में हम इनको बोते हैं और सितंबर तक ये बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो ये कौन सी क्रॉप हम पढ़ रहे हैं, खरीफ क्रॉप्स। अब खरीफ क्रॉप्स का एग्जाम्पल यहाँ पे कौन कौन सा है, पैडी, मेज, सोयाबीन एक्सेट्रा, ये सब किसका एग्जाम्पल है, खरीफ क्रॉप्स का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट हमारी जो क्रॉप है वो कौन सी है, राबी क्रॉप्स। अब देखो राबी क्रॉप्स बेसिकली कैसी है, इनको सोन इन विंटर सीजन, मतलब विंटर सर्दी का जब सीजन आ जाता है उस समय इनके, इनको हम सोन करते हैं, इनको हम उगाना शुरू करते हैं, ठीक है। Harvest in end of winter, जैसे ही विंटर खत्म होता है तो ये बड़ी हो जाती है और इनकी हम हार्वेस्टिंग कर देते हैं, स्प्रिंग स्टार्ट होने वाली होती है तब, ठीक है। From October to March, October से मार्च की टाइम ऑफ पीरियड के बीच में हम इनको ग्रो करते हैं। एग्जाम्पल इसका है वीट, ग्राम, पी, मस्टर्ड और एक्सेट्रा, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारी थर्ड है, थर्ड क्रॉप है जो हमारी जैड क्रॉप है। तो देखो एनसीईआरटी में ये दिया नहीं है, एनसीईआरटी में आपको दिया है समर सीजन क्रॉप्स। तो देखो जैद क्रॉप और summer season crop basically similar ही होता है, ठीक है, इनको भी हम समर में ही ग्रो करते हैं, ठीक है। तो between rabi harvest and kharif sowing, मतलब जब राबी की crops एकदम बड़ी हो जाती है उनको हम हार्वेस्ट कर देते हैं, फील्ड खाली हो जाते हैं, ठीक है। तो हम किसको बो, किसको, किसके बीज बोते हैं या किन crops को हम उगाते हैं, zaid crops को, ठीक है। और जैसे ही हम खरीफ का सीजन आने वाला होता है तो उसके पहले इनको क्या कर लेते हैं, हम कट करके इनको फील्ड से हटा देते हैं, क्योंकि ये तब तक ग्रो हो जाती है। तो कौन से टाइम ऑफ पीरियड तक इनका टाइम रहता है, मार्च से लेके जून तक। मार्च में देखो हम रबी को हार्वेस्ट कर रहे थे, ठीक है, तो इसलिए मार्च में जब रबी हट जाती है तो हम इनको बो देते हैं और जून तक ये बड़ी हो जाती है तो जून को, जून में क्या करते हैं हम इनको हटा देते हैं, ठीक है। और फिर जून के बाद लगभग आपका किसका टाइम आ जाता है, खरीफ का टाइम आ जाता है। Also called summer season crops, हम इनको कौन से crops बोलते हैं, समर सीजन crops भी बोलते हैं। एग्जाम्पल क्या है, वाटरमेलन, कुकुम्बर एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सब किसके एग्जाम्पल है, zaid crops. तो देखो बेसिकली आज हमने crops पढ़ लिया, crops के अलग-अलग हमने टाइप्स को पढ़ लिए। अब हम जो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे हम देखेंगे कि एग्रीकल्चर में कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। सो I hope कि आपको आज, आज के सारी चीजें एकदम अच्छे से समझ आई होगी। Thank you for watching till the end.